हेलो दोस्तों, आर के Techsol में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक CRT picture tube का चार्जर बना के दिखाऊंगा। तो उस चार्जर को बनाने के लिए हमें जो जो सामान को चाहिए वो मैं आप, आप लोगों को सामने लेकर दोस्तों सबसे पहले तो हमें एक कैपेसिटर चाहिए जो CRT TV का सर्किट बोर्ड में लगा हुआ रहता है। ये डेढ़ सौ या साढ़े चार सौ वोल्ट का, इसको ले लेना है, ठीक है। उसके साथ एक दस वाट का एक रेजिस्टेंस ले लेना है। उसके साथ एक फाइव फोर जीरो एट का एक डायोड ले लेना है और दो सौ बीस किलो ओम का रेजिस्टेंस ले लेना है एक एक करके। और एक CRT जो बेस है सॉकेट, CRT बेस का जो सॉकेट होता है उसको एक ले लेना है। और एक आपको ट्रांसफार्मर चाहिए जीरो बारह का, ठीक है, साढ़े सात सौ मिली एम्पेयर का जीरो बारह का ट्रांसफार्मर चाहिए। और एक पंद्रह वाट का बल्ब चाहिए। और एक होल्डर आप ले सकते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक होल्डर का यूज़ करूँगा। और एक एसी सप्लाई का केबल चाहिए, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तब जाके वीडियो आप लोगों को समझ में आएगा। और अगर वीडियो मेरा थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, ठीक है। और अगर आप मेरा चैनल में नया है तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इस कैपेसिटर के साथ ये जो दोनों लेग है इसके साथ ये दो सौ बीस किलो ओम का रेजिस्टेंस को आपस में लगा देना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर दो रेजिस्टेंस लिया है क्योंकि ये क्वार्टर वाट में है, तो यहाँ पर अगर आप हाफ वाट का लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, तो इसलिए मैंने दो, दो रेजिस्टेंस को एक साथ कनेक्शन किया है, ठीक है। ये देखिए हमने कुछ इस तरह से दोनों लेग में इस रेजिस्टेंस को सोल्डरिंग कर दिया है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद ये फाइव फोर जीरो एट का जो डायोड है उसको ले लेना है। और इसमें देखिए एक तरफ ये वाइट निशान है, ये देखिए एक तरफ वाइट निशान है, जिस तरफ हमारा ये डायोड का जिस तरफ वाइट निशान है उस तरफ हमारा जो ये कैपेसिटर है उसका जो पॉजिटिव लेग है ये वाला, ये जो वाइट निशान है ये नेगेटिव लेग होता है और जो ब्लैक वाला निशान है ये पॉजिटिव लेग होता है। तो इसका पॉजिटिव के साथ ये जो वाइट निशान है, वाइट निशान वाला जो लेग है उसके साथ इसको कनेक्शन करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से आप लगा लेंगे, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद ये दस वाट का जो रेजिस्टेंस है उसको लगाएंगे इस डायोड के साथ आपस में इस तरह, ठीक है। ये देखिए इस तरह हमने लगा लिया है, ठीक है।
अभी देखिए ये जो पंद्रह वाट का बल्ब है इसको हमने एक होल्डर के साथ लगा लिया है और इसमें दो वायर निकाल दिया है, ठीक है। इस तरह से एक वायर को ये कैपेसिटर का जो पॉजिटिव लेग है, जो पॉजिटिव लेग है उसके साथ लगा देना है, ठीक है। ये देखिए इस होल्डर का एक वायर को हमने ये कैपेसिटर का पॉजिटिव लेग के साथ डायरेक्टली ज्वाइन कर दिया है, ठीक है। और दूसरा जो वायर हमने हमारा बचा हुआ है इसको हम लगाएंगे ये जो CRT TV का बेस सॉकेट है इसका जो यहाँ पर देखिए इस सॉकेट के बारे में मैं पहले बता देता हूँ। यहाँ पर नौ पिने हैं, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ पिन में से ये पहला वाला को हम ये मेरा हमारा ज़रूरत नहीं है और ये लास्ट वाला को भी हमारा ज़रूरत नहीं है, तो इसको हम थोड़ा सा नीचे कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ये दूसरा वाला जो पिन है ये हमारा ब्लू कैथोड का पिन है। उसके बाद ये वाला पिन हीटर का पिन है, उसके बाद ये हीटर ग्राउंड का पिन है, उसके बाद ये रेड कैथोड का पिन है, उसके बाद ये जी टू है, ये वाला जी टू है, उसके बाद ये ग्रीन कैथोड का पिन है और ये जी वन है, ठीक है। तो ये सेकंड वाला हमारा जी वन है और जो ये वायर हमारा बचा हुआ है जो होल्डर से आता है ये बचा हुआ वायर ये हमारा जी वन पे जाके कनेक्शन होगा, ठीक है। तो ये जो सेकंड वाला पिन है वो जी वन है, उसके साथ मैं इसको सोल्डरिंग करता हूँ, ठीक है। ये देखिए हमने ये जो सेकंड वाला पिन है उसके साथ हमने कनेक्शन कर दिया है, ठीक है। ये जी वन का पॉइंट होता है, ठीक है। उसके बाद अब ये जो पंद्रह वाट का बल्ब है उसको हम यहाँ पर लगाएंगे बाद में। उसके बाद जो कनेक्शन हमें करना है ये ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर का जो दो पिन है, दो लेग है, ये इसमें एसी इनपुट होता है और इधर जीरो बारह आउटपुट होता है, ठीक है। तो ये जो जीरो बारह हमारा वोल्टेज है ये जाके सीधा हीटर, हीटर का जो पिन है ये वाला पिन और ये वाला पिन, ठीक है, इसमें डायरेक्ट हम कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। इसका कोई नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होता है, ये हम आपको जानना पड़ेगा हीटर का पिन कौन सा है। ये वाला हमारा हीटर का पिन है और ये इसका ग्राउंड है, तो ये दोनों पिन में ये दोनों वायर का हम डायरेक्टली यहाँ पर सोल्डरिंग करेंगे, ठीक है। ये देखिए हमने कनेक्शन कर दिया है। ये जो, जो ट्रांसफार्मर का जो आउटपुट है जीरो बारह वो डायरेक्ट यहाँ पर आके कनेक्शन मैंने हीटर का कनेक्शन किया है, ठीक है, हीटर वोल्टेज का। उसके बाद बाकी रह गया ये जो एसी इनपुट देना है इसका कनेक्शन बाकी रह गया है और यहाँ पर जो एसी सप्लाई देना है उसका भी कनेक्शन बाकी रह गया है। उसके लिए हमने एक एसी, एसी कॉर्ड का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, ठीक है। इसको लगाएंगे तो देखिए इनमें से ये जो रेड वायर है इसको डायरेक्टली हम ये जो 10 वाट का रेजिस्टेंस है इसका एक लेग पे लगाएंगे और ये जो ट्रांसफार्मर में जो एक वायर इसका ले लेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये कनेक्शन आप पहले समझिए। ये जो एसी कोड का जो एक हमने वायर लिया है रेड वायर, एसी कोड का रेड वायर, यहाँ से एक सप्लाई ये ट्रांसफार्मर में जाता है। यहाँ देखिए इस, इस वायर से इस ट्रांसफार्मर में जाता है, यहाँ पर एसी चालू होने के लिए। और एक यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है इसके साथ हमने डायरेक्ट कनेक्शन किया है, जो कि ये सीधा डायोड होके ये कैपेसिटर में आता है, ठीक है। और बचा हुआ हमारा दूसरा लेग एसी कोड का मेन लीड का ये ग्राउंड है, इसका हम दूसरा जो ट्रांसफार्मर का दूसरा ये है वायर है उसके साथ कनेक्शन करेंगे। और एक वायर हम ले लेंगे एक्स्ट्रा वायर, उसके साथ एक एक्स्ट्रा वायर ले लेंगे, इसमें इस तरह कनेक्शन कर देंगे। और ये, ये हो गया। अभी ये जो वायर, जो एक्स्ट्रा वायर हमने लिया था, इसको बीच में थोड़ा सा इस तरह से काटेंगे, ठीक है। जंपर बना लेंगे इसको एक, और इसको हम ये जो, ये जो बेस सॉकेट है इसका जो जी टू है ये हो गया हमारा जी वन, उसके बाद ग्रीन कैथोड, उसके बाद जी टू होता है, उसके साथ इसको हम कनेक्शन करेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह हमने कनेक्शन कर दिया। और जो मैंने जो जंपर हमने रखा है, जो जंपर इसको रखा है एक्स्ट्रा, इसके साथ हम काम करेंगे। जब इसको हम सर्किट, सर्किट बोर्ड में या फिर जो बेस है पिक्चर ट्यूब का उसमें लगाने के बाद ये जो हमारा बचा हुआ ग्रीन कैथोड, रेड कैथोड और ये सॉरी ये ब्लू कैथोड, ये रेड कैथोड और ये ग्रीन कैथोड, जब हम ये तीनों कैथोड को चार्ज करेंगे तो इसमें लाइन देने के बाद एक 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 कैथोड के साथ इसको हम सोल्डर करके रखेंगे। जब ब्लू कैथोड को चार्ज करना है तो हम ब्लू कैथोड के साथ इसको टच करके रखेंगे। जब तक ये इसमें जो ये पंद्रह वाट का जो बल्ब हमने लगाया है, जब तक ये सही तरह से ग्लो नहीं हो जाता तब तक हम इसको चालू करके रखेंगे, ठीक है। जब ब्लू कैथोड को चार्ज देना है तो ब्लू कैथोड को इसको लगाएंगे, जब रेड कैथोड को चार्ज देना है तो रेड कैथोड में इसको लगाएंगे, और जब ग्रीन कैथोड को चार्ज देना है तो ग्रीन कैथोड में इसको लगाएंगे, ठीक है। इस तरह से हम इसको चार्ज कर सकते हैं। समझ में आ गया?
और इसके ज़रिए आप एक पिक्चर ट्यूब को कैसे चार्ज कर सकते हैं उसका वीडियो मैं पहले ही डाल चुका हूँ और उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है।